हे गाइस, आप सभी का एक और नई वीडियो में मैं अंकुर स्वागत करता हूं। इस वीडियो में गाइस आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं दो आईपीओ के बारे में जिनकी कल है लास्ट डेट। एक तो आपके सामने है होनासा, जिसको हम मामाअर्थ के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा मिस डिजाइन। ग्रे मार्केट में दोनों की डिमांड बढ़ी है और इसकी तो अच्छी है। उसके साथ ही गाइस होनासा की भी डिमांड ग्रे मार्केट में बढ़ी है। आपको लाइव इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि एक्चुअल में ग्रे मार्केट में कितनी डील निकलती हुई दिख रही है। साथ में आपको सारी लेटेस्ट डिटेल्स बताने वाला हूं और फाइनली कि कल के दिन इन आईपीओज में लगाना सेफ है नहीं है, Risky है, कुछ अच्छी बातें कुछ ख़राब बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं इन आईपीओज के बारे में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके और आप इस जानकारी का फ़ायदा उठा के एक अच्छा सा डिसीजन अपने लिए बना सको। तो चलिए अपने डिटेल में स्टार्ट करते हैं। पहले नंबर पर इस इंपॉर्टेंट बात से कि Cello World IPO का लास्ट डे खत्म हो चुका है। उसके साथ ही गाइस तीन एसएमई कैटेगरी के आईपीओस बहुत ही शानदार इन आईपीओस में गेम हुआ है। उसके लिए एक वीडियो मैंने डाल दिया थोड़ी देर पहले, जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, देख लेना। सेलो वर्ल्ड, मैत्रिया, वृंदावन ट्रांसस्टील, क्यूआईबीज ने पलट दिया गेम के नाम से, डिस्क्रिप्शन में लिंक, ठीक है। वापस आते हैं और पहले नंबर पे स्टार्ट कर लेते हैं अपनी डिटेल्स हम होनासा कंज्यूमर की। आईपीओ थर्टी फर्स्ट को ओपन हुआ था, सेकंड को क्लोज हो जाने वाला है। आईपीओ की अलॉटमेंट डेट सेवन्थ को है और लिस्टिंग डेट टेंथ को रहने वाली है। स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे three twenty four rupees price बन रखा गया है। आईपीओ का साइज करीब सत्रह सौ एक करोड़ का है, जिसमें मेजर जो पैसा है वो प्रमोटर्स अपने लिए उठा रहे हैं। सिर्फ तीन सौ पैंसठ करोड़ का फ्रेश इशू है, यानी कंपनी के यूज में, बाकी पूरा का पूरा ओएफएस है। तो नेगेटिव पॉइंट्स यहीं से काउंट करते हुए चलो आप, बाकी पॉजिटिव भी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे गाइस दस परसेंट कोटा रिटेल के लिए रखा गया है और केफिन टेक इसका रजिस्ट्रार है। ध्यान रखना कि सत्रह सौ करोड़ का आईपीओ का साइज बड़ा होता है, छोटा नहीं होता है। यहाँ पे गाइस फाइनेंशियली और कुछ छोटी छोटी डिटेल्स दूंगा मैं, कंपनी के बिजनेस डिटेल्स के मैंने डिटेल रिव्यू डाल दिया था, I hope आपने देख लिया होगा। नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके एक बार जरूर चेकआउट कर लेना। कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं इसमें कंपनी लॉस बना रही थी, उसके बाद फिर प्रॉफिट में आई दो हज़ार बाईस में और फिर दो हज़ार तेईस में लॉस में आई। अभी एक क्वार्टर का डेटा है तीस जून दो हज़ार तेईस का, उसमें प्रॉफिट में आ गई है। तो यहाँ पे एक ट्रस्ट इशू है कि भाई पिछली बार आप प्रॉफिट में आए थे, उसके बाद फिर से लॉस बना लिया, इस बार भी तो ऐसा नहीं होगा, ये ज़रूरी नहीं है। लॉस बना सकती है और प्रॉफिट बना सकती है, मतलब not sure वाला सिचुएशन है। इस वजह से भी यहाँ दिक्कत देखने को मिल रहा है। अगर जी आईपीओ रुक के तीन चार महीने छः महीने बाद लाते और एक क्वार्टर का डेटा और होता हमारे पास और बना रहे होते ये अच्छा खासा प्रॉफिट, तो हमें थोड़ी सी संतुष्टि, थोड़ा सा ट्रस्ट होता है, इस आईपीओ में पैसा डाल सकते थे। बोरोइंग नहीं है इस आईपीओ के ऊपर, बढ़िया बात है, बहुत कम है सिक्स पॉइंट सेवन नाइन, लेकिन रिजर्व सरप्लस नेगेटिव है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। एक चीज़ यहाँ पॉजिटिव जरूर आप देखना कि कंपनी ने प्रॉफिट बनाया है इस एक क्वार्टर में, 2022 के पूरे साल के मुकाबले 14.44 करोड़ पूरे साल का प्रॉफिट था, जो कि उससे 10 करोड़ ज़्यादा सिर्फ एक क्वार्टर में, जून तक के क्वार्टर में बनाया, यानी क्यू वन में, ठीक है। तो ये एक पॉजिटिव बात भी है, नेगेटिविटी के साथ साथ पॉजिटिव चीज़ें भी देखना शुरू करो। जरूरी नहीं है कि 10 लोग बोल रहे हैं खराब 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 तो चीज़ें बेकार हो जाएंगी। बिजनेस आपको खुद को पता है कि ये जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं ना, ये चलते ही चलते हैं। बेबी केयर, ब्यूटी प्रोडक्ट, ये सब चलने ही चलने हैं। आप में से कई सारे लोग यूज़ करते होगे या फिर फ्यूचर में करने वाले हो, नहीं कुछ तो बेबी प्रोडक्ट तो एटलीस्ट यूज़ करने ही वाले हो, ठीक है। अपने लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए सही, अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए सही, बट हैं तो प्रोडक्ट्स जो हैं सेल होने ही वाले हैं, चलने ही वाला है बिजनेस, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है। तो लॉन्ग टर्म में यहाँ पे आपको रिस्क लेना पड़ेगा अगर जो आप इसमें जाना चाहते हो। रिस्क यही सारी चीज़ें हैं, लेकिन बिजनेस ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में अगर जो बिजनेस से भरोसा है तो पैसा बनता है, रिस्क वही लॉस बनाने वाली बात है, ठीक है। और यहाँ पे कंपनी का जो प्राइस बैंड है वो महंगा है, लॉस के हिसाब से सस्ता रख सकते थे ये। अगर ये प्राइस बैंड जो है अराउंड 110, 120 के आसपास आता तो मुझे लगता है अच्छा खासा बेड़ा पार हो जाता, पर बहुत महंगा कर दिया उन्होंने। उसके साथ ही यहाँ पे 31 मार्च 2023 तक का डेटा है, एक क्वार्टर का डेटा है, इसको हम काउंट नहीं कर रहे हैं। तो आप अगर जो देखने जाओगे तो इसका आर वन डब्ल्यू नेगेटिव है, ई पी एस ये जो लिखा हुआ है ना ये भी पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है। तो पीयर कंपैरिजन भी करने जाओगे तो नेगेटिव है, बाकी कंपनियां सारी पॉजिटिव हैं तो कंपैरिजन बनता ही नहीं है। और प्राइस बैंड महंगा है वो तो देखने में ही लग रहा है, तो यहाँ पे प्राइस बैंड जो है महंगा है, कंपनी में इशूज़ हैं, लॉस बनाने वाली कंपनी पहला इशू। दूसरा रिजर्व सरप्लस नेगेटिव है, इस चीज़ का ध्यान देना है। लेकिन अगर जो आप इसका एंकर इन्वेस्टर लिस्ट देखोगे तो वहाँ पे काफ़ी बड़े-बड़े लोगों ने पैसा लगाया है लॉन्ग टर्म में। मैंने आपको दो दिन पहले एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने कंपैरिजन किया था, ठीक है, यहाँ थंबनेल लगा रहा हूँ देख लो, सेलो का और मामाअर्थ का, उसमें मैंने बता रखा है इन दोनों का एंकर इन्वेस्टर लिस्ट, सेलो से बेहतर एंकर इन्वेस्टर लिस्ट है, एक बार जाके देख लेना, उसमें सारी चीज़ें बता दूंगा। यहाँ पे वही चीज़ बता के रिपीट में वीडियो को लंबी करनी, थोड़ा सा फॉरवर्ड करना, सिर्फ एंकर इन्वेस्टर वाला पार्ट देख के आना। तो यहाँ पे भाई एंकर इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट किया है तो थोड़ा सा पॉजिटिव है। और एक चीज़ ध्यान दोगे आप, 1700 करोड़ के आईपीओ के बाद भी डे 2 में क्यूआईबीज ने अपना कोटा लगभग फुल कर दिया है 1.02 टाइम, ठीक है। अब अगर जो देखोगे यहाँ पे कुछ नहीं है, 0.09, ठीक है। रिटेलर्स तो भाई हर आईपीओ में लगा देते हैं, यहाँ भी लगा दिया, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है एम्प्लॉय कोटे की, एम्प्लॉय ने 3.19 टाइम कर दिया है। तो यहाँ पे एम्प्लॉय भरोसा दिखा रहे हैं, क्यूआईबीज भरोसा दिखा रहे हैं। मैं इस आईपीओ की नेगेटिविटी पॉजिटिविटी दोनों बता रहा हूँ, मैं आपको कन्विंस नहीं कर रहा हूँ कि इस आईपीओ में लगाओ, ठीक है, अपना पैसा आप फंसाओ। अगर जो आपको लगता है कि आईपीओ में फंस जाएगा तो आपको इतना तो पता होगा, अगर जो आप थोड़े से पुराने सब्सक्राइबर्स हो गए कि हम किसी आईपीओ में, किसी शेयर में, किसी जगह पे भी कोई भी मार्केट में गेन छोड़ देते हैं, लेकिन अपनी कैपिटल को पहली प्रायोरिटी देते हैं। कैपिटल को प्रायोरिटी देने का मतलब है हम लॉस नहीं चाहते हैं, 5-10% ना मिले सही पर लॉस नहीं चाहते हैं और उस चीज़ पर काबिल रहते हैं। तो वही इस वीडियो में भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे जो सब्सक्रिप्शन डेटा होगा ना, कल के दिन मैं आपके साथ लाइव साझा करूंगा इस वाले टेलीग्राम चैनल पे, इसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों से मेरा मतलब यही था कि अगर जो क्यू आई बीज और रिटेलर्स भरोसा दिखा रहे हैं तो हमें at least wait and watch करना चाहिए। डे थ्री पे अगर जो सब्सक्रिप्शन अच्छा खासा होता है तो इस आईपीओ में थोड़ा रिस्क लेके ट्राई किया जा सकता है, लेकिन जो रिस्क ले सकते हैं। और वो चीज़ मैं कल आपको एक फाइनल डिसीजन वीडियो में बताऊंगा। अभी फिलहाल फॉर नाउ ये वीडियो बनाने का यही मकसद था मेरा कि कुछ चीज़ें हैं जो बेहतर हैं, कुछ चीज़ें हैं जो ख़राब है इस आईपीओ में, उन दोनों को क्लैरिफाई करना और आपको अभी के लिए रोकना कि भाई अभी मत लगाओ, लिस्टिंग गेन के लिहाज से कंपनी महंगी है तो नीचे भी लिस्ट हो सकती है। लेकिन अगर जो यहाँ पे पॉजिटिविटी इनकी वजह से आती है तो भाई आईपीओ का बेड़ा पार हो सकता है, पाँच दस परसेंट ही सही पर गेन दे सकता है। तो लाइव सब्सक्रिप्शन के लिए मैंने अभी आपको बताया, ये वाला चैनल फॉलो कर लो, आपको यहाँ पे सारी चीज़ें साझा कर दी जाएगी। अब आपको GMP दिखाने से पहले बता दूं कि इस चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में नंबर दो पे मिल जाएगा आपको, और नंबर एक पे इस चैनल का लिंक जहां पे आज आपने क्या मिस किया आपके सामने है। पांच इंट्राडे कॉल जिसमें बहुत शानदार गेन देखने को मिला। आज के Risky मार्केट में भी साठ पॉइंट का सेफ गेन, एडवांस कॉल थी, बहुत आराम से बुक हुआ, एक कॉल एक्टिव ही नहीं हुई बैंक निफ्टी की। उसके साथ ही गाइस आप देख लो कल के दिन का करीब नब्बे पॉइंट गेन, उसके साथ ही चार इंट्राडे कॉल जिसमें बढ़िया गेन देखने को मिला। उसके साथ ही स्विंग लेवल दिया था जिसमें बढ़िया गेन देखने को मिला केपीआईटी टेक का। उसके साथ ही गाइस उसके पहले का देख लो, एक में स्टॉप लॉस भी लगा है इंट्राडे में और एक सौ पच्चीस पॉइंट। तो आपको डेली यहाँ पे Nifty, bank Nifty, stock option, intraday, swing call, positional call और बहुत सारी चीजें देखने को मिल जाती है। फटाफट लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर एक पे इसका, नंबर दो पे न्यूज चैनल का ज्वाइन कर लो आप। तो वापस आ जाते हैं होनासा कंज्यूमर के ऊपर और हम बात कर रहे थे सब्सक्रिप्शन की। तो गाइस कल डे थ्री में आपको लगाना है, फिलहाल के लिए अभी अवॉइड करो, और डे थ्री में आपको मैं एक टाइम से बताऊंगा, ठीक है। आपके सामने है लाइव सब्सक्रिप्शन, आपको GMP कोई कितना भी कम बताता हुआ दिख रहा हो पर लाइव यहाँ पे ट्रेड होता है, वो अपडेट्स होता है, एक ग्रुप है वहाँ पे, ठीक है। ग्रे मार्केट से डायरेक्ट यहाँ पे चीज़ें आती है और कई बार मैं कॉल करके पूछता भी हूँ, कई सारे अलग अलग सेंटर्स पे अलग अलग जगह बाइंग होती है। तो यहाँ पे साढ़े आठ रुपये तक की बाइंग होती दिख रही है, देख लो यहाँ पे क्लियरली साढ़े सात की, पाँच की, आठ रुपये पिछहत्तर पैसे की बाइंग होती हुई दिख रही है और सेलो की एक सौ छप्पन रुपये तक की, ठीक है। तो यहाँ पे साढ़े आठ रुपये तक की बाइंग जा चुकी है, मतलब सीधे सीधे डबल हो चुका है। तीन चार रुपए की बाइंग थी ग्रे मार्केट में Cello World की। तो यहाँ पे गाइस ग्रे मार्केट प्रीमियम बढ़ा है और पैसा लोग डाल रहे हैं, इस चीज़ का आप ध्यान देना। तो मैं जो लोग रिस्क ले सकते हैं उनको नहीं बोलूँगा कि अवॉइड करो, मैं बोलूँगा वेट करो, कल के दिन दो ढाई बजे तीन बजे हम लोग डिसाइड किया जाएगा क्या करना है। बाकी आपकी इच्छा क्या आप करना चाहते हो। उसके साथ गाइस अगला आईपीओ है मिस डिजाइन। अगर जो इस आईपीओ में आप जाना चाहते हो तो आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी बहुत शानदार है, कोई दिक्कत नहीं है, बिजनेस बढ़िया है, लेकिन बोरोइंग का एक इशू रहने वाला है। बोरोइंग का इशू काफ़ी अच्छा खासा दिक्कत देगा, वन पॉइंट थ्री एट इसका डेट टू रेशियो है, ठीक है, ये एक प्रॉब्लम देगा। तो इस प्रॉब्लम को देखते हुए सिर्फ आप लिस्टिंग के लिहाज से जाओ और लॉन्ग टर्म अवॉइड कर दो। अगर जो इस आईपीओ में साइज के हिसाब से करीब नौ पॉइंट सात छः करोड़ का है, इसके हिसाब से एटलीस्ट 80 99 पे सब्सक्राइब होना ही चाहिए, 80 से 90 गुना। अगर जो नहीं होता है तो फिर अवॉइड करना ही सेफ रहने वाला है। और बहुत ज़्यादा लिस्टिंग की उम्मीद मत करना इस आईपीओ से, 25-30% तक का ठीक है। जो सब्सक्रिप्शन बहुत अच्छा हो जाता है तो डिमांड बढ़ सकती है, अदरवाइज नहीं। करंट में गई इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो हमें पचपन छप्पन रुपए देने को मिल रहा है, जिसके हिसाब से करीब 45% अगेन होता है मिस डिजाइन में। इसका डिटेल भी मैंने डाला था, नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख लेना, सारा कुछ क्लियर हो जाने वाला है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है, बस अब आपको करना है दो काम, एक तो वीडियो को लाइक और दूसरा अपना व्यू कमेंट कि आप क्या करने वाले हो मिस डिजाइन में या फिर मामा अर्थ में। और अगर जो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, करते रहिए। Thanks for watching guys, please tell this and bye bye for now.